क्या आपने कभी किसी ऐसी जगह के बारे में सुना है जो है तो इस दुनिया में, लेकिन फिर भी इस दुनिया से परे है? यहाँ तक कि वहाँ समय का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी ही जगह की जानकारी जो आपको चौंका कर रख देगी। इस जगह पर उम्र बढ़ने की गति रुक जाती है और इंसान अधिक समय तक युवा रहता है। केवल यही नहीं, बल्कि इस घाटी में प्रवेश करने पर प्राण, मन के विचार की शक्ति, शारीरिक क्षमता और मानसिक चेतना कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। हम बात कर रहे हैं shangri la ghati के बारे में, जो कुनलून शेंग माउंटेन की घाटियों में कहीं स्थित है। shangri la ghati का अनुमानित एरिया 10 वर्ग किलोमीटर है। shangri la ghati का एक रहस्य ये भी है कि जो भी इसके संपर्क में आता है वो गायब हो जाता है। वैसे तो दुनिया में कई ऐसी जगह हैं जहां पर हवा शून्य है। इसका मतलब ये है कि वहां पर हवा है ही नहीं। ऐसा ही एक स्थान हमारे देश में shangri la ghati है, जहां पर हवा शून्य के बराबर है। भूहीनता के प्रभावित क्षेत्र धरती के चौथे आयाम से संपर्क में होते हैं, इसलिए ये ऐसे हो जाते हैं। वहीं तीसरे आयाम के संपर्क में आने वाले क्षेत्र गायब हो जाते हैं, यहाँ तक कि यहाँ जाने वाला व्यक्ति भी गायब हो जाता है। shangri la भी एक ऐसी ही घाटी है जिसके संपर्क में आने पर सभी चीज़ें गायब हो जाती है। ये घाटी अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत की सीमा पर स्थित है। ये पृथ्वी के चौथे आयाम से संपर्क में है, इसलिए ये आसानी से देखी नहीं जा सकती। इसे देखने के लिए तकनीक का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इस घाटी के बारे में ये भी कहा जाता है कि इसका संपर्क अंतरिक्ष में बसी दूसरी दुनिया के साथ भी है। अगर आप इस घाटी के बारे में और भी जानकारी जानना चाहते हैं तो इस पर एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है काल विज्ञान। ये किताब आज भी तिब्बत के तवांग मठ के एक पुस्तकालय में मौजूद है। इस किताब में ये कहा गया है कि जैसे दुनिया समय और नियत के हिसाब से चलती है, उससे परे shangri la ghati उलट है, क्योंकि यहाँ पर समय शून्य के बराबर है। मतलब जो हमारे सैकड़ों साल है वो वहाँ पर बस कुछ सेकंड्स होते हैं। shangri la ghati एक ऐसी जगह है जहाँ आने के बाद अगर कोई इंसान बाहरी दुनिया में वापस जाएगा तब तक वहाँ सदियाँ बीत चुकी होंगी।
और उसका अस्तित्व इस दुनिया से गायब हो जाएगा। shangri la Ghati के बारे में कहा जाता है कि इससे वहां पर स्थित सिद्ध लोगों की आज्ञा के बिना कोई नहीं देख सकता। ये हर किसी की नज़र में नहीं आती है। इस जगह के बारे में कई अनुभवी योगी साधकों का कहना है कि वहाँ ना तो सूरज की रोशनी है, न चांद की चांदनी, और वहाँ जाना हर किसी के लिए संभव नहीं है। shangri la Ghati के बारे में कई लेखकों ने लिखा है। इसे रहस्यमय जादू और रोमांच से भरी जगह कहा गया है। इसके बारे में कई दिवंगत कथाएं भी प्रचलित हैं, लेकिन इसके रहस्यों को जान पाना आज भी इंसान के लिए नामुमकिन है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.